हालो फ्रेंड्स गुड मोधी केर मानिंग दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है चलिए दोस्तों आज मैं आप लोग को मोधी केर का एक बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट लेकर आया हूं इसके बारे में बताऊंगा जिसका नाम है वेल अम्रिस सक्ती जिसको आप देख सकते हैं इस वीडियो में दोस्तों यह हम मोदी केर का वेल अम्रिसक्ती है देख्यें कीछटों यह हमोधी केर का वेल अम्रिस सक्ती है यह है बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट माना ज inventor चलिए सबसे पहले मैं इसके बारे में बताऊं इससे पहले आप मेरा यह चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो और बेल आइकान को जरूर दबाईएगा दोस्तों ताकि मेरा कोई भी मोधी केर का वीडियो बनता है ता आप सबसे पहले पहु यह चार तब तो मिल करके यह कैप्तूल तयार किया गया है जो कि हमारी पेट के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है दोस्तों और यह हमारे लिए हमारे इम्म्यून्टी पावर के लिए हमारे पेट में एसीडिटी के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है लांग हमारे इसलानी ताकत भी बनाता है और दोस्तों कपूर भी हमारे लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है और पटीना जिसको बहुत ही अच्छा काम करता है और दोस्तों इतना पर नहीं अजवायन भी इच्छा हमारी पेट के लिए मानी जाती है हमारी इम्यूंटी पवर को भी सही रखती दोस्तों यह चारों सत्तों मिल करके यहां अमने सक्तित तयार किया गया है और मैं बता दूं दोस्तों कि यह किस विमारी में काम करता है सबसे पहला इसका काम है अगर कोई गयस का बहुत बड़ा पेशेंट हो जिसको एसलीटी बनती हो पेट फुला फुला सराता हो तो दोस्तों ऐसे कंडिशन में यह है कैसूल बहुत ही अच्छा काम करता है और किसी को गयस की यह सहे चड़ जाती है कई बैक साइड की चड़ जाती है या माते में चड़ जाती है इसके वज़ंचा से दर्द होता है तो ऐसे कंडिशन में आप अम्री सकती एक साथ दो कैपसूल दीजिए बहुत जल्द आराम हो जायेगा सर का दर्द भी सही हो जाता है और रिलाइक्स भी देता है इतना ही नहीं दोस्तों किसी को बहुत ज्यादा मिचली हो रही है बहुत ज्यादा उल्टी लग रही हो तो इसका कैपसूल पिंच कर लीजिए और दो चमच पानी में दो कैपसूल पिंच करके उसमें गार लीजिए निचोड लीजिए और उसको मरीज को पिला दीजिए उसका जो गैस की समस्याव तुरंत सही हो जाएगी 10-15 मिंट में बिल्कुल सही हो जाएगी आप चाहें तो बिना इसको निचोड़े भी इस तरह मिल जाएगा लेकि दोस्तों मैं बता दूं कि मार्केट में बहुत से गैस्टाइटिस के मरीज हैं जो की डाक्तर बहुत सारी दवाये चलाते हैं उसके साथ गैस की दवा जरूर देते हैं बहुत से लोग ऐसी लाग देते हैं तो मैं बता दो कि किमिकल के लिए उसन को एक परसेंट इसमें एक परसेंट बिकल नहीं है यह हमारे liver के लिए हमारे kidney के लिए कोई नुकसान दे नहीं है बलकि फायदे मंद है यह हमारे immunity को भी strong रखता है पूरसों में मरदानी ताकत को भी सही रखता है क्योंकि long जो होता है बहुत ही अच्छा हमारे लिए सरी के लिए माना जाता है स्पर्म जो होते हैं इससे strong रहते हैं और इतना ही नहीं दोस्तों एक तरह से गर्म माना जाता है जिससे की पूरसों के अंदर पूरसत्तों की कमी नहीं होती है और हमारे liver समद्री किसी प्रकार की समस्या हो उसको भी सही करता है अगर गैस का बहुत ज़्यादा कोई मरेज हो तो इसको सुबस साम खाली पेट एक एक कैपसूल जो है खाना खाने से आदा गंटा पहले जो है ले सकता है आपको कोई दवा लेने की जरूत नहीं पड़ेगी इसके अलावा और कोई अलग से गैस की दवा नहीं लेनी पड़ेगी नेकिन अगर कि कोई पेसेंट इस तरह स गैस से परिशान हो एसे डीटी से परिशान हो वोमिटिंग लग रही हो और मिचली लग रही हो पेट फुला फुला हो तो आप उसको डाइरेक्टली दो का एफसूल एक साथ दीजिए दस से पंदर मिट पे उसको रिलिफ मिल जाएगा और दोस्तों मैं बता दू कि यह जो अलावा गैस के अलावा किसी को अगर माते में दर्द है तो आप इसको जो है निकाल लीजिए पिंच करके और डाइरेक्ट माते पर भी लगाए तो रिलिफ मिलता है हड़ी की जोड़ों पर भी इसको निचोड करके थोड़े से तेल में मिलाकर लगाईए हड़ी की दर्द में भी बहुत ही आराम देव होता है आप गैस के साथ चाहें तो आर्थों में भी इसका उपयोग कर सकते हैं लेकिन इसको मालिस के तोर पर उपयोग करना पड़ेगा एक जान लीजिए दोस्तों की अमरी सकती का कोई साइड एफेक नहीं है आप इसको हमेशा ले सकते हैं अगर आपको जो है आपका पेट खुछा लगता खाना खाने के बाद तो हमेशा यूजा कर सकते हैं आपके लीवर या केड़नी पर कोई प्रूभाव नहीं पड़ता है और दोस्तों मैं अपने इस वी सब्सक्राइब लाइक कमेंट करना न भूलिएगा गुर्मोजी किर्मानी युर्ण लाइब लाई आया